Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके सामने Coleus plants के बारे में बताने वाली हूँ। मैंने कोलियस का प्लांट लगाया था, बहुत टाइम हो गया, लगभग थ्री फोर मंथ्स पहले मैंने कोलियस का प्लांट लगाया था। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, आप देखिए, मुझे बहुत पसंद आया था। इसकी अलग अलग वैरायटीज़ होती है, पर मैंने सिर्फ ये ग्रीन वाली ली थी और इसे इनडायरेक्ट सनलाइट में रखा था, क्योंकि इसे डायरेक्ट सनलाइट नहीं चाहिए होता है, उससे इसकी पत्तियाँ ख़राब होने लग जाती हैं। तो मैंने ये लगाया था और इसका मैंने कटिंग से ए, मैंने एक दूसरा प्लांट भी लगाया था एक छोटे पॉट में, तो वो भी लग गया है। तो मैंने सोचा कि आप सबके साथ शेयर करूँ, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पौधा है जो आप इसे गमले में लगा सकते हैं और बहुत ही ईज़िली ग्रो कर सकते हैं। वैसे तो समर सीज़न में इसका केयर करना बहुत मुश्किल होता है, पर इसके कटिंग से आप और भी प्लांट्स तैयार कर सकते हैं, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। और इसकी अलग-अलग कलर्स के भी पत्तियां होती है, जैसे रेड कलर का भी होता है, पिंक कलर का भी होता है। तो मैं इसकी आपसे अभी बात करने वाली हूँ। और मैंने इसका कटिंग एक छोटे से पॉट में भी लगाया है। इसमें इसी में से एक स्टेम मैंने कट किया था और उसको मैंने दूसरे पॉट में, एक छोटा पॉट में लगाया है, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगी। और आप देख सकते हैं इसकी पत्तियां कितनी खूबसूरत है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। ये देखिए इसका कितना जैसा वेलवेट जैसा लग रहा है बिल्कुल ये। और साथ में आप इसके देख सकते हैं जो मैंने कटिंग से एक लगाया है पौधा, वो भी है इसके। देखिए प्यारा सा बेबी प्लांट है और ये बहुत छोटा मैंने लगाया था और ये अब ग्रो कर चुका है। इसके लिए मैंने जो सॉइल रखा है वे वो वेल ड्रेन्ड सॉइल है, ये देख सकते हैं। और बीच-बीच में मैं इसको खुरेद देती हूँ और पानी वगैरह मैं एक दिन बीच करके इसमें डालती हूँ, बहुत ज़्यादा पानी मैं नहीं डालती हूँ। यही मैंने स्टेम से कटिंग किया था इस तरह से, यहाँ पे जो स्टेम है उस तरह से मैंने एक स्टेम लिया था और कटिंग किया था, उससे मैंने ये प्लांट ग्रो किया। और मुझे लगा कि ये प्लांट लगेगा कि नहीं लगेगा, पर ये बहुत अच्छी तरह से लग चुका है, तो मैंने आप सबके साथ ये शेयर किया। और इसको बस छाया में रखना होता है, हल्का सा आप सुबह की धूप, इसे हल्की सी धूप लगा सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा सनलाइट नहीं लगाना होता है। वैसे मैं साउथ में रहती हूँ तो यहाँ गर्मी आ गई है, तो अभी इसका बहुत अच्छे से मुझे केयर करना पड़ रहा है, नहीं तो ये प्लांट्स बिल्कुल ड्राई होने लग जाते हैं। इसमें एक दिन बीच करके पानी मुझे डालना पड़ता है रेगुलर। और साथ में मैंने एक लिक्विड जैसा ये देखिए मैंने लिया हुआ है, जिससे कि कीड़े जो प्लांट्स में लग जाते हैं उसके लिए स्प्रे है मेरे पास। और ये बहुत ही अच्छा स्प्रे है। जब भी इस प्लांट्स में या किसी भी प्लांट्स में कीड़े लगते हैं तो <clears throat> मैं इसी का, इसी स्प्रे का यूज़ करती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही इजी है। इस तरह से देखिए, इस तरह से मैं मिट्टी में भी और प्लांट्स के ऊपर भी स्प्रे करती रहती हूँ। इसमें प्लांट्स में किसी भी तरह के कीड़े होते हैं तो वो हट जाते हैं और मेरा प्लांट फिर से बहुत अच्छी तरह से ग्रो भी करने लग जाता है। तो आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। और ये मेरा एक छोटा सा वीडियो था प्लांट्स के ऊपर, क्योंकि मुझे प्लांट्स का भी बहुत शौक़ है। तो दोस्तों, अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सबके साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।